Hello everyone, welcome and नमस्ते। बहुत दिनों के बाद एक नए video के साथ मैं हाजिर हूं आप सबके बीच में। इस बार video का मकसद बस ये है कि गार्डन से जुड़ी हुई आपकी छोटी-छोटी कुछ प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन ढूंढना, और सॉल्यूशन भी ऐसा जो फुल्ली ऑर्गेनिक हो, बिना किसी तरह के नुकसान किए। इस video को एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आप समझ सके कि मैं आपको किस चीज के बारे में समझाना चाहती हूँ। अक्सर व्यूअर्स के कमेंट होते हैं, हम खाद पानी समय पर देते हैं, सनलाइट का भी ध्यान रखते हैं और इसके अलावा इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड सब कुछ समय समय पर करते हैं। इन सब के बावजूद हम अपने पौधों को जब देखते हैं तब उनको देखकर वाओ वाली फीलिंग क्यों नहीं आती? उनमें वो रौनक नहीं होती, ना पत्तों में रौनक होती है, ना फूलों में चमक। कलियां पीली पड़ के गिर जाती हैं या फिर खिलती ही नहीं। पेस्ट दुनिया भर के अटैक करते रहते हैं और सॉल्यूशन कुछ भी नहीं। इन सभी प्रॉब्लम का एक सिंपल सॉल्यूशन मैंने खोजा है ऑर्गेनिक रूप से। इससे न सिर्फ आपकी सॉइल फर्टाइल होगी बल्कि आपके पौधों में खोई हुई वो रंगत और बहुत सारे फूल भी धीरे-धीरे वापस लौट आएंगे। मिर्च के प्लांट के ये container को आप video में देख चुके हैं। How to grow chilli, मिर्च को कैसे उगाएं, उस video में मैंने ये container दिखाया हुआ है। बहुत सारे पौधे लगाए थे इस container में मैंने और फिलहाल सभी के सभी फ्रूटिंग पर हैं। बहुत अच्छे से मिर्चियां बन रही हैं। इसमें मैंने काफी सारा हार्वेस्ट कर चुकी हूँ। इसके बावजूद इसकी ग्रोथ अब बहुत अच्छी चल रही है। इसके ऊपर भी मैंने liquid का use kiya है जो मैं आज आपको video में बताने वाली हूँ। थोड़ा पेशेंस रखिए गाइज। एग्जैक्टली मैं आपको रिजल्ट पहले दिखा रही हूँ और सॉल्यूशन बाद में। इस सॉल्यूशन को बनाने के लिए मैं बायो एंजाइम बनाने वाली मेथड का use करने वाली हूँ। इस पर मेरा एक video मौजूद है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगी गाइज, आप देख सकते हैं। 25 दिनों के अंदर ये liquid बनकर रेडी हो जाएगा use करने के लिए। कुछ लोगों को ये लगेगा कि खाने पीने की चीज से ये बनाया जा रहा है, लेकिन ये पूरी तरीके से डिकम्पोज्ड हो जाने के बाद इस्तेमाल किया जाने वाला सॉल्यूशन है। सो इसमें ऐसा कुछ नहीं जो कि आपके प्लांट्स को नुकसान पहुंचाए। सबसे पहला इंग्रेडिएंट में है मेरा संतरों के छिलकों का ऑरेंज peels, यहाँ पर मैं use करने वाली हूँ। मैं 2 लीटर का सॉल्यूशन बनाकर आपको बताना चाहती हूँ ताकि जो लोग कम सॉल्यूशन बनाकर store करना चाहें उनके लिए ये कम इंग्रेडिएंट वाले मेथड बेस्ट होगी। मैंने बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में इस liquid को बनाया हुआ है। संतरे के छिलके अगर आपके पास नहीं है तो आप मौसम्बी, नींबू, माल्टा, किन्नू इनके छिलके भी ले सकते हैं। सिट्रस फ्रूट हो तो ज़्यादा अच्छा होता है because ये इस सॉल्यूशन के लिए बहुत कंपलसरी है। संतरे के छिलके मैंने यहाँ पे 4 लिए हैं और 2 लीटर का मैं सॉल्यूशन बना रही हूँ। इस सॉल्यूशन को बनाने के लिए कोई स्पेशल माप नहीं है, मैंने अंदाजे से ही ये लिया है क्योंकि पूरा बन जाने के बाद हम उसको liquid पानी के साथ ऐड करके यूज़ करने वाले हैं। इसलिए आप दो लीटर में पाँच से छः संतरे भी ले सकते हैं, सात आठ भी ले सकते हैं, कुछ भी कंपलसरी नहीं है। चार केले के छिलके मैंने यहाँ पे लिए हैं और इन्हें मैंने कुछ टुकड़ों में कट कर लिया है। ये दो इंग्रेडिएंट बहुत कंपलसरी है इस सॉल्यूशन को बनाने के लिए। आपको पता होगा कि केले के छिलके नेचुरल पोटेशियम से भरपूर होते हैं। इनमें वो खासियत होती है जो पौधे के अंदर पोटेशियम की कमी को पूरा करता है नेचुरल तरीके से। इसके बाद मैं यहाँ पर लेने वाली हूँ गुड़। 20 ग्राम के अंदाज में मैंने गुड़ लिया है। अब यहाँ पे एक और एक बात, गुड़ पुराना हो नया हो, आपका रेगुलर यूज वाला हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, बस गुड़ हो ये जरूरी है। सो आप कोई भी गुड़ यूज कर सकते हैं। एक गिलास एक ग्लास के अंदाज में मैंने लिया है यहाँ पे छाछ का पानी, मट्ठा, दही। आप दही का पानी यूज कर सकते हैं अगर आप छाछ यूज ना करते हो तो। मैंने यहाँ पे छाछ का पानी यूज किया है। छाछ गाढ़ी नहीं है, उसका स्टिकी फॉर्म जो होता है वो नहीं है, बस ऊपर का जो सरफेस का पानी होता है मैंने वो यहाँ पे यूज किया है। ये मैंने एक गिलास के अंदाज में लिया है। अब आप समझ जाइए, पोटेशियम, फास्फोरस और कैल्शियम, इन तीनों का मिक्सचर बनेगा इस सॉल्यूशन के बन जाने के बाद, जो कि पहले पूरी तरीके से डिकम्पोज करना है हमें और then use करना है। सबसे पहले मैं इन दोनों छिलकों को मिक्सर में अच्छी तरीके से पीस कर पेस्ट बना लूंगी, फिर हम इसे यूज करेंगे। दोनों छिलकों को पीस कर मैंने पेस्ट बना लिया है। ये देखिए, ये आपको डार्क मेहंदी जैसा दिख रहा है। केले के छिलके इसमें होने की वजह से पीसते वक्त इसका कलर थोड़ा सा ब्लैकिश हो जाता है। घबराने की जरूरत नहीं है, ये बहुत कॉमन चीज है केले के छिलकों के साथ। दो लीटर का साइज है इस प्लास्टिक के container का और सबसे पहले मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये पेस्ट। केले के छिलके होने की वजह से जब हम इसे मिक्सर में पीसते हैं तो इसका कलर ब्लैक होना शुरू हो जाता है, लेकिन जब ये सॉल्यूशन पूरा बन जाता है तब इसका कलर वापस लाइट ऑरेंज हो जाता है। तो सबसे पहले इंग्रेडिएंट डाल रही हूँ मैं इसमें ये पेस्ट इस container के अंदर, और अब जाएगा एक गिलास छाछ का पानी। छाछ, दही का पानी आप कुछ भी ले सकते हैं। अब इसमें मैं ऐड करूंगी गुड़। गुड़ मैंने बीस ग्राम के अंदाज में लिया है और अब अब इसमें मैं मिलाऊंगी पानी। पानी मिलाना है मुझे, पूरा ऊपर तक भर देना है इसको। इसके बाद मैं अच्छी तरीके से इसे मिक्स करूंगी ताकि गुड़ थोड़ा अंदर घुलना शुरू हो जाए। पानी हमें पूरा भरना है। गाइज, मैं आपको दो लीटर का अंदाज सिर्फ इसीलिए बता रही हूँ ताकि जो लोग छोटे लेवल पे इसे बनाकर store करना चाहते हैं वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड ना हो। चार संतरे और चार केले के छिलके मैंने अंदाज से लिए हैं। आप पाँच से छः छिल संतरों का छिलका, पाँच चार पाँच केले के छिलके भी यूज़ कर सकते हैं। कम ज़्यादा होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, because ये जब पूरा बन जाएगा उसके बाद हम इसकी कुछ क्वांटिटी का यूज़ करेंगे पानी के साथ मिलाकर। अच्छी तरीके से मैं इसे हिला रही हूँ ताकि गुड़ अंदर घुलना शुरू हो जाए।
हो गया। अब इसके ऊपर हमें ढक्कन से इसे पैक नहीं करना है। मैं इसके ऊपर एक साफ कपड़ा लगा दूंगी ताकि इसमें जो गैस डेवलप होगी, बन जाने के बाद इसमें गैस डेवलप होना शुरू होगी, वो कपड़े की मदद से ऑटोमेटिकली ही बाहर रिलीज होते रहेगी। आपका कंटेनर बहुत ज़्यादा फूलेगा नहीं, फटेगा नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। बन जाने के बाद इसे आपको पूरी तरीके से छांव में रखना है, धूप बिल्कुल इसको लगनी नहीं चाहिए। हमने liquid पीस कर इस container में रेडी कर लिया है। अब इससे जुड़ी कुछ बातें। सबसे पहले आपको ये container हमेशा छांव में रखना है। 25 दिन लगेंगे इसको पूरी तरीके से बनने में। हर पांचवें दिन आपको कपड़ा हटाना है। किसी लकड़ी या चम्मच की मदद से अच्छी तरीके से इस पूरे मिक्सचर को मिक्स कर देना है और वापस कपड़ा लगाकर इसे रख देना है। इसमें से थोड़ी सी अल्कोहलिक स्मेल आएगी, खट्टी खट्टी सी। कुछ लोगों को हो सकता है इससे परेशानी हो। ऐसे में आप इसे ऐसी जगह पे रखें जहां इसकी स्मेल से आपको परेशानी ना हो और आपका ये सॉल्यूशन बनता रहे। एक बार एक महीने के अंदर अंदर ये बनके पूरी तरीके से रेडी हो जाता है। उसके बाद आप इसके ऊपर ढक्कन लगाकर इसे रख सकते हैं या फिर कपड़ा ही लगा रहने देंगे, तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। जिन लोगों को कंफ्यूजन होगा कि एक बार बन जाने के बाद हम इसे पूरा यूटिलाइज नहीं करेंगे तो ये कब तक टिकेगा, ये सालों साल चलेगा। आप इस तरीके से बॉटल्स बना बना के store करते जाइए, कोई फर्क नहीं होगा। बारीक पीस लेने का मकसद मेरा बस यही था कि जितना बारीक पेस्ट होगा डिकम्पोजिशन की मेथड उतनी जल्दी कंप्लीट होगी और ये liquid हमारे लिए उतना जल्द काम करेगा। ये परफेक्ट सॉल्यूशन है हर तरह के प्रॉब्लम के लिए प्लांट से रिलेटेड। आप इसे हमेशा store करके रख सकते हैं, बस ज़रूरी ये है कि इसे सनलाइट नहीं लगनी चाहिए, ये छांव में रहे, ये बहुत ज़रूरी है इसके लिए। सो गाइज ये देखिए 10 लीटर की ये container आपको जो दिख रहा है ये प्लास्टिक की बनी 10 लीटर का साइज है और मैंने इसमें 2 दर्जन केले के छिलके, 2 दर्जन संतरों के छिलके, 100 ग्राम गुड़ लिया था। इसमें मैंने दही के पानी के साथ साथ एक और इंग्रेडिएंट ऐड किया है, वो है वेस्ट डिकम्पोजर सॉल्यूशन WDC। मैंने ऐसे 2-3 container रेडी किए हैं। मैंने 10-10 लीटर की 2-3 बर्नियां बनाई हैं। एक को WDC से बनाया था, एक को दही के पानी से। इस वक्त आप जो देख रहे हैं ये दही के पानी से बना हुआ सॉल्यूशन है। ये इसे बनकर एक महीने का टाइम हो चुका है और अब इसका कलर कुछ ऐसा है। मेरा गार्डन बहुत बड़ा है और मुझे सॉल्यूशन ज्यादा चाहिए, सो मैंने इसे ज्यादा रेडी किया है। इसे आपको यूज कैसे करना है, आप एक डेढ़ लीटर पानी ले लीजिए और उसमें 200-300 एम एल इस liquid को डाल लीजिए। ये देखिए स्प्रे करने के लिए भी मैंने बॉटल में निकाल के रखा है इस liquid को। इस तरह रेगुलर वाटरिंग करते हैं वैसे वीक में एक बार, हफ्ते में एक बार सादे पानी में घोलकर आप अपनी हर तरह की सब्जियों के पौधों को ये पानी दे सकते हैं। सब्जियों के साथ साथ गुलाब के पौधे के लिए भी ये सॉल्यूशन काम करेगा। रेगुलर वाटरिंग जिस तरीके से हम करते हैं वैसे बीच बीच में इस सॉल्यूशन को मिलाकर आप वाटरिंग कर सकते हैं। ये मेरा नींबू का पौधा है। हर तरह के फ्रूट प्लांट पर भी आप इस liquid का यूज कर सकते हैं रेगुलर वाटरिंग के साथ, बहुत आराम से काम करेगा।
इस liquid की यही खासियत है कि ये फर्स्ट यूज से ही अपना असर दिखाना शुरू कर देता है। 15 दिनों के अंदर ही आप रिजल्ट महसूस कर सकते हैं यूज करने के बाद। जिन पौधों पर कलियां बन रही हैं, फूल हल्के हल्के खिल रहे हैं, ऐसे सभी पौधों पर आप इसे शुरुआत से ही दे सकते हैं। ये इन पर सबसे ज़्यादा वर्क करेगा। एक लीटर की बॉटल में 100 एम एल सॉल्यूशन ले लीजिए और आप इसका स्प्रे कर सकते हैं अपने पौधों पर। नर्सरी वाले एनपीके का स्प्रे करते हैं अपने पौधों को हेल्दी रखने के लिए। इस liquid का स्प्रे आपके पौधों को हेल्दी भी रखेगा, फ्रूट्स और उनकी क्वालिटी भी बढ़ाएगा और उन्हें हर तरह के पेस्ट से दूर रखेगा। इसकी ऑरेंज ऑयल से भरी हुई तीखी खुशबू से चींटियां भी आपके पौधों से बहुत दूर रहेगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इस वक्त विंटर चल रहा है और विंटर में, विंटर के सीजन में ठंडे मौसम की वजह से बहुत सारे पेस्ट डेवलप हो जाते हैं हमारे पौधों पर। उनके ऊपर भी ये स्प्रे काम करेगा। क्रिसेंथेमम के प्लांट की बहुत कॉमन प्रॉब्लम एफिड्स। ठंड के मौसम में ठंडक होने के बावजूद एफिड्स नहीं मानते, इनके सॉफ्ट स्टेम्स पर ये जमे रहते हैं। इस liquid का स्प्रे न सिर्फ इन्हें हटा देगा, बल्कि नेक्स्ट डे आपको ये प्लांट पर नजर भी नहीं आएंगे। मैंने इसको 2 से 3 बार ट्राई किया और उसके बाद मैंने महसूस किया कि सच में इस liquid की ऑरेंज की तीखी गंध इनको बिल्कुल पसंद नहीं आती। टोटल समझिए, इस liquid का इस्तेमाल आपके प्लांट की मिट्टी के लिए भी फायदेमंद है, पत्तियों के लिए भी फायदेमंद है, कलियों के लिए, फूलों के लिए, सभी के लिए। इस liquid की खुशबू ऑरेंज ऑयल से भरपूर है, तो ऐसे में किसी भी तरह के हार्मफुल इंसेक्ट को तो ये दूर रखेगी, बल्कि बीज और बटरफ्लाइज या किसी भी कंडीशन में प्लांट को ये नुकसान नहीं पहुंचाने वाला। इसका liquid मिट्टी में जाएगा तो मिट्टी को भी फर्टिलाइज करेगा। गुलाब को लेकर काफी लोग डरते हैं, रोगर, बेवस्टेन, साफ फंगिसाइड, न जाने क्या-क्या स्प्रे करते हैं इसे बचाने के लिए। गुलाब के पौधे पर बिल्कुल निश्चिंत होकर आप इस liquid का यूज कर सकते हैं। शाम के वक्त आप इसे अच्छी तरीके से नहला दीजिए इस liquid से पत्तों को, और इसकी सॉइल में आप इसके liquid को यूज कर सकते हैं। मैंने इसके रिजल्ट देखे हैं, इसने गुलाब ने इस liquid को बहुत पसंद किया because इसमें पोटेशियम भी है, फास्फोरस भी है, कैल्शियम भी है, जो कि गुलाब की बेसिक नीड होती है। इस liquid को बनाकर यूज करने के बाद आप खुद समझ जाएंगे कि मैं आपको इस liquid को यूज करने के लिए क्यों कह रही हूँ। बारी-बारी मैंने अपने गार्डन के हर तरह के पौधे पर इसका यूज किया है, then आपसे रिजल्ट शेयर कर रही हूँ। सो आप यूज कर सकते हैं। मेंडेविले के इस प्लांट को आप देखिए, इस वक्त इस पर कुछ ज़्यादा ही फ्लावरिंग हो रही है। इस liquid के मिट्टी में मैं ही मैंने इसका यूज़ किया है, इसके पत्तों पर तो अब तक मैंने इसका यूज़ नहीं किया। इसकी हेल्थ बहुत अच्छी हो गई है और फ्लावरिंग तो ये बिंदास किए जा रहा है। मुझे मतलब इसे देखकर अच्छा भी लगता है कि इस प्लांट ने सबसे ज़्यादा अच्छा रिएक्शन किया इस liquid के यूज़ के बाद, वरना इस पर काफ़ी कम फूल थे और इसकी इतनी अच्छी हेल्थ नहीं थी, बट इस liquid के यूज़ ने इसे काफ़ी हेल्दी भी बना दिया है। ह्यूमिडिटी पसंद करता है नॉर्मली मैंडेविले, लेकिन इस वक्त ठंड होने के बावजूद ये बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग कर रहा है। हर बार फर्टिलाइज़र बाय करना, खरीदना और फिर उसका रेगुलर यूज़ करना कभी-कभी नहीं हो पाता। ऐसे में इस तरीके से अगर हम liquid बनाकर यूज़ करते हैं तो हिबिस्कस, जिसपे कि रेगुलर फ्लावरिंग सबको अच्छी लगती है और उसकी रंगत खो जाए तो बिल्कुल मन नहीं, मन को अच्छा नहीं लगता। हिबिस्कस ने सबसे ज़्यादा इसका रिजल्ट पसंद किया। मैंने हिबिस्कस पे एक से दो ही बार इस liquid का यूज़ किया है और इसने वापस फ्लावरिंग भी करना शुरू कर दी है। अपने गार्डन के सभी पौधों पर मैंने इस liquid को यूज़ किया और then आपसे रिजल्ट शेयर कर रही हूँ। सभी पौधों में सबसे ज़्यादा फ्लावरिंग वाले पौधों ने रिकवरी दिखाई, इनकी चमक भी लौटी है। फूलों से लेकर पत्ती, कलियां, मिट्टी सभी काफ़ी अच्छा रिजल्ट दे रहे हैं। जब तक आप इसे यूज़ नहीं करेंगे, ट्राई नहीं करेंगे, तब तक आप इसके बेहतरीन रिजल्ट को न समझ पाए। हर बार फर्टिलाइज़र बाय करना थोड़ा मुश्किल होता है, तो ऐसे में आप इस तरीके से liquid को बनाकर काफ़ी लंबे समय तक store भी कर सकते हैं। एक बार बन जाने के बाद आप इसे दो से तीन साल तक भी store कर सकते हैं, इसे कुछ नहीं होगा। उम्मीद करूंगी आपको आज का video पसंद आएगा। गाइस, ट्राई करके मुझे बताइएगा कि आपने इसके किन किन रिजल्ट को पसंद किया। Happy gardening, take care, thank you for watching my video.